मूली का पराठा, बेसन या सब्जी तो आपने कई बार खाई होगी, लेकिन आज हम मूली का एक ऐसा नाश्ता बनाने वाले हैं कि जिसे खाने के बाद सभी आपसे पूछेंगे कि ये कैसे बनाया। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं।
नमस्कार, Rekha Panwar's Kitchen में आपका स्वागत है।
इसके लिए हमने यहाँ पर ये दो मूली ली है। तो मूली को हम पहले छील लेते हैं। तो आप छीलने से पहले इन्हें अच्छे से साफ पानी से धो लीजिए और इन्हें काट करके इनके छोटे-छोटे से टुकड़े कर लेंगे और इन्हें मिक्सी जार में डाल देंगे, क्योंकि हमें इनका पेस्ट बनाना है। तो देखिए हमने दोनों ही मूली को कट कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। लगभग एक से दो टेबल स्पून हमने इसमें पानी डाला है और ये देखिए हमने इसका पेस्ट तैयार कर लिया है। तो अगर हम इसको नाप के देखें तो एक कप लगभग ये पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे एक पैन में डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक कप पानी भी डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर ये तीन हरी मिर्ची ली है, तो इनका हम पेस्ट बना करके डाल देंगे। आप चाहे तो छोटे-छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पर ये एक चुटकी हींग ली है। इसी के साथ आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच कलौंजी और आधी छोटी चम्मच हमने ये सौंफ का पाउडर लिया है। एक छोटी चम्मच तिल्ली डाल देंगे और एक चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं। सभी को अच्छे से मिला करके और पानी को उबलने देंगे। इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देंगे। तो पानी जब तक उबलता है तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो इधर हमने ये आधा कप गेहूं का आटा लिया है। इसी के साथ हमने ये आधा कप चावल का आटा भी लिया है। तो दोनों को पहले अच्छे से मिला लेते हैं ताकि पानी में मिलाते समय आटा अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इधर देखिए पानी भी अच्छे से उबलने लगा है। तो अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके ये चावल और गेहूं का आटा इसमें डाल देंगे और इसे पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल धीमी ही रखेंगे और आटे को पानी में अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो गेहूं के आटे की बजाय इसमें बेसन मिला सकते हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसे अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो नमक को पहले पानी में भी मिला सकते हैं। तो देखिए हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये एक डो की तरह बन चुका है। तो बस अब हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसे लगभग एक से दो मिनट के लिए हल्का सा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ताकि हम इसे आसानी से छू सकें। एक से दो मिनट बाद हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगा करके आटे को अच्छे से चिकना कर लेते हैं।
क्योंकि यदि इसमें कोई गुठलियाँ भी होगी तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो ये लीजिए डो बनकर तैयार है। अब हम इसमें से एक छोटा सा हिस्सा लेकर के इसकी गोल लोई बना लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने एक लोई बना ली है। इसे सूखे आटे से लपेट करके बेल लेंगे। यहाँ पर हमें बहुत ही पतली रोटी नहीं बेलनी है, हल्की सी मोटी रोटी बेलेंगे क्योंकि हम इसका पराठा बनाने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे बेल लिया है। अब हम एक ढक्कन लेकर के इसे कट कर लेंगे ताकि सभी पराठों का शेप एक जैसा आएगा। तो ये देखिए हमने इसे कितना मोटा रखा है, बहुत ज़्यादा पतला हम इसे नहीं रखेंगे। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पर लगभग सात से आठ पराठे बेलकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम इन्हें सेक लेते हैं। तवा भी इधर अच्छे से गर्म हो गया है तो पराठा इस पर डाल देंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। एक तरफ़ से सीख जाने पर हम इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ़ भी इसी तरीके से जब ये सीख जाएगा तो इसे पलट करके पराठे को फुला लेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर पराठा कितने अच्छे से फूलने लगा है। गैस का फ्लेम हमने मीडियम ही रखा है, लेकिन पराठे का कलर बहुत ज़्यादा हम चेंज नहीं करेंगे। देखिए दोनों तरफ़ से हल्के हल्के से ये सीख चुके हैं तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे, यानी कि उतार लेंगे और इसी तरीके से दूसरे पराठे को भी सेक लेंगे। तो आप देखिए हमने यहाँ पर पराठों पर घी या तेल नहीं लगाया है, हमने इसे कोरा ही रखा है क्योंकि हम इन्हें फ्राई करने वाले हैं। लेकिन यदि आप चाहें तो तवे पर ही हल्का सा तेल या घी लगा करके इन्हें सेक लीजिए और गर्मा गर्म इन पराठों को आप सभी को खिलाइए। तो दोनों ही तरह से आप इन पराठों को बना कर के खिला सकते हैं। लेकिन आपके घर मेहमान आने वाले हो और एक साथ सारे पराठे आप बनाना मुश्किल है तो इस तरीके से आप पराठे को बना करके पहले रख लीजिए और गर्मा गर्म इन्हें फ्राई करके सभी को खिलाइए। इसका स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। तो देखिए तेल इधर अच्छे से गर्म हो चुका है। इन पराठों को हम फ्राई कर लेते हैं। तो आप देखिए ऑयल में जाने के बाद पराठा कितने अच्छे से फूलने लगा है। गैस का फ्लेम इस समय हम मीडियम रखेंगे। बस एक बार ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद तो देखिए पराठा दोनों ही तरफ़ से अच्छे से फ्राई हो गया है, यानी कि क्रिस्पी हो गया है। तो इसे निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारे ही पराठों को हम फ्राई कर लेंगे। मैंने इन्हें तेल में फ्राई किया है, आप चाहें तो इन्हें घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तो लीजिए गर्मा गर्म हमारा ये मूली का पराठा बनकर तैयार हो गया है। तो गर्मा गर्म इन पराठों को आप सॉस या किसी भी चटनी के साथ खाइए। मैंने यहाँ पर सॉस के साथ नींबू का खट्टा मीठा अचार लिया है। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी आज की ये पराठों की रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। आप एक बार ज़रूर से इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.